जो पहला impression होता है वही last impression होता है first impression is the last impression और यह मैं नहीं कह रहा यह कहते हैं Dana White यहाँ पर अंशुल जुबली अपना debut करने वाले हैं lightweight division में UFC 294 में Mike Briden के खिलाफ उस fight के अंदर एक तरीके से अंशुल जुबली को dominate करना पढ़ेगा फार्ड देना पड़ेगा माइक ब्रीडन को क्योंकि यही एक रास्ता है डेना वाइट की और फाइट फैंस की आँखों में चड़ने का जितने भी आप बड़े-बड़े स्टार्स देख रहे हैं आज के टाइम पर जब वो अपने करियर की शुरुवात में थे और उन्होंने यूएफसी के अंदर एंट्री ली तो उनका डेब्यू और उनकी शुरुवाती जो फाइट थी वो ऐसे ही डॉमिनेट करके ही वो जीते हैं चाहे आप बोर्ड निकल को ले लो चाहे आप हमजद चिमायव को ले लो किसी को भी आप उठा कर देख लो हाँ एकादे ऐसे फाइटर है जो अपनी पहली फाइट हार गए थे जैसे हफायल फिजीव हार गए थे पहली फाइट उसके अलावा आप अगर देखे अपनी पहली फाइट को मट्यूज गेमरोट अपनी पहली फाइट को हार गए थे UFC में लेकिन मेंली जादा तर फाइटर्स अपने पहली फाइट के अंदर ही डोमिनेट करके जीते थे तो अंशुल जुबली के लिए UFC 294 के अंदर अपना जो पहला मैच होगा उसकी इंपोर्टेंस बहुत जादा उनके लिए हो जाती है माइक ब्रीडन को या तो नोकाउट करना पड़ेगा या माइक ब्रीडन को जो है समिट करना पड़ेगा बहुत अच्छे तरीके से क्योंकि अगर ऐसा होगा तब इफाइट फैंस के अंदर जो है अंसुल जूबली के नेम की हाइप बनेगी अब देखिए हमारे यहाँ पर मैंने काफी ऐसे बंदे भी देखे वो खुद चिला चिला कर कहते हैं हबीब या फिर इसलाम विल फिनिश एक्स वाइजएड ये वो ये वो हम लोगों ने बोल दिया अंसुल विल डॉमिनेट जो है माइक ब्रीडन तो उनको आग लग गई उनको मिट्ची लग गई कि नहीं इस इस दा फाइट गेम आप किसी को अंदर एस्टिमेट नहीं कर सकते तो तुम इसलाम और हभीब के खिलाफ किसी भी फाइटर की फाइट होती है उनको इतना अंदर एस्टिमेट कैसे कर लेते हो ये जो तुमारा दोगलापन है ना जो तुमारे डूवल स्टेंडर्स है फाइट फैंस के इसकी मुझे केयर नहीं है जो सच्चा ही होगी वो बोली जाएगी आपको कडवी लगे कोई बात नहीं दोगलापन आप रखते होंगे मैं नहीं रखता तो उन सभी भाईयों को मैं कहना चाहता हूँ जो अन्शुल जूबली को सपोर्ट करने पर रो रहे हैं लेकिन दूसरे फाइटर्स जो उनके फेवरेट है वो उनके सपोर्ट में चाहे कुछ करते रहें ऐसा नहीं है अन्शुल जूबली किंग है इंडिया का फाइटिंग में और यहां पर जब माइक ब्रीडन के खिलाफ उनकी पहली फाइट होगी तो उसमें डॉमिनेट करना पड़ेगा अगर वो पहली फाइट के अंदर हार गए तो क्या हम उन्हें चैंपिन बनता हुआ देखेंगे नहीं देख सकते मैं पूत के पैर पालने में दिख जाते हैं तो सीधी सिंपल सी बात है माइक ब्रीडन एक भी फाइट यूएफसी में जीता नहीं है स्टैपिंग स्टॉन की तरह अगर अंशुल जूबली इस फाइट को लेंगे और डॉमिनेट करेंगे या फिर फिनिश करेंगे माइक ब्रीडन को फिनिश चाहिए इस फाइट में फिनिश करेंगे अच्छे तरीके से तो यहाँ पर अंशुल जुबली के लिए lightweight division के रास्ते खुल जाएंगे और अगले तीन चार साल में हम उने champion बनता हुआ देख सकते हैं अगर वो लगातार improve करें लेकिन एक time पर एक step तो अगली fight में dominate करके यह fight फिनिश करके जीतनी पड आपको क्या लगता है कि हमें यह confidence रखना चाहिए या नि बिल्कुल रखना चाहिए और आपको क्या लगता है Mike Briden को वो knockout या submit करेंगे या नहीं नीचे comment box में comment करके बताए मेरा prediction है जरूर करेंगे dominate करके करेंगे लिख के ले लो comment कीजेगा और share कर दीजेगा इस वीडियो को